नहीं दिल्ली के राश्पती भवन में आयोजित प्रधान मंत्री और केंद्री मंत्री मंदल के शपत ग्रहंच समारों में महा महीम राश्पती श्रीमती द्रौपती मुर्मू ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी सहित केंद्री मंत्री परिश्ट के सदस्यों को मंत्री पत की शपत दिलाई शपत गर्षपुर लोगसभा से नव निर्वाचित सांसा तोखन साहू ने भी केजिरी राजजी मंत्री के रूप में पत और गोपनियता की शपत की जिस पर प्रदेश के मुक्य मंत्री विश्नुदेव साय ने खुशी जताई है शपत ग्रहट कारकरम क के बाद श्री साय ने मीडिया से चल्चा करते हुए कहा कि नव गठित NDA सरकार में 36 गड़ की बिलाजपुर लोगसभा सीट से सांसा तोखन साहू को मंत्री मंदल में स्थान मिला है यह 36 गड़ राज के लिए एक और अफशाली है मैं तोखन साहू इस्वर की सबत लेता हूं कि मैं वीधी दवरा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रधा और निष्ठा रखूँगा मैं भारत की प्रभुता और अखंटा अक्शूद रखूँगा मैं संग के राज्यमंत्री के रूप में अपने कतब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुद्ध अंताकरण से निर्वान करूँगा तथा मैं भय या पक्षपाद अनुराव या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सभिधान और विधी के अनुसार नयाय करूँगा